मत्fach दोश्तों तो आए आज हम प्राजिक दिल्पी पठार समस्ते हैं कि प्राजिक प्ठार क्या है पिछले लेक्षे में मैंने हिमाले वणते उसले किरेंड है कि ने निश्क में सब्सक्राइब यह को आपर घृत करने सेब बंग की in म् किसको खरी जी क्योंकि इस्में आप दीखो गये जिए अप होगा आपको वर्ल इतीया हुआ तरह को इैट पो ढआद आपको यहां पर दीछे कि अलय एस चछ की का APP गारр के शब्ञाइब द्सक्राइब कैसा कैसा नि कॉपको हद lo МУЗЫКА तो आप इस बूक को अगर ख़री सकते हो तो बहुत अच्छी बात है क्योंकि इससे आपका प्रिवेशन बहुत ज्यादा अच्छा हो जाता है और ज्यादा एरिया भी कवर नहीं करता यह ठीक है यह देखिए आपको इंडा के बारे में हर एक चीज के बारे में दिया हुए परंटेज इनकरीस को आप अगर यह ले लेंगे तो बहुत अच्छी बात है इसका ज्यादा प्राइस बिसका बहुत ज्यादा कम है फिक है चलिए तो देखिवेशई है का 2 75 रूपिस का यह फिक है श्री के अग्रेशिश ज करते है तो आश्यों हुमारा टापिक है वह प् किया करेंगे कब रहेंगे इनमें कौन-कौन-कौन警 चीजे हैं चलिए तो पहले आपको संद्राव चलिटेया थे यहां पर मैंने यह जो लाइने ड्रॉ की हुई है यह पहाड़ी दर्साते हैं यह जो लाइने यह पहाड़ी दर्साते हैं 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 यह क्लिक्सों कर दोकिकर है तो कि सब box कर रहें अब बचाएन लाइनन डॉक्या हूए है थीद ये बलेक लाइन हम को प्राइड अधियें पठार की बाई प्राद्यपीय पठार यह पूगा है यह ना कि यह तो उसके बाल यह अलग भाव हो गया यह हमारा प्राद्यपीय पठार होता है ठीका चलिए तो वन बावा हम क्या करते हैं इसको पढ़ना साट कर देते हैं तो यह पहले मैं सबका नाम बता देता हूं ठीक है आप लोग अभी नोट नहीं करना अभी कुछ भी लिखना नहीं है पहले समझ यह समझें ज्यादा इसके बाद मैं लिखांगा जब मैं भूलेंगा अब नोट कीजिए तो आप नोट करना स्टार्ट करते हैं होज़कों ओफ ही अब है यह अरांवन, यह अलवला का पतार यह ३ांगरी विंद्परवद. यह सथ्पूडा का पतार यह राजमाय की पाहडी है यह यहांप रहा work पर दखन का पठार श्त्रस नाम बतार के पुरा क्यों स्लंक स्लंक परदी इसको एगाले का बड़ार भी बोल सकते हैं इसमें तीन डाम बता है तो यह मैंने बाद कहली किसकी हमारे इंडार में बातार में लाद्रीक परद्री पठार न सरी चीजे यहां पर यह लेखो गें यह मैंने आप द्रोक कि वही है और यह छोटी छोटी पहाड़ी यह कार्डेमम है जिसको इलाची पहाड़ी भी बोलते हैं अब बताऊंगा अब फिर उसके बाद एक्स्प्रेइन अच्छी लिए करें बले समझते हैं कार्डवा में यह अन्ना मलाई पहाड़ी करके हैं और यह हमारा पॉक्षमी घाट है और यह क्या हमारा पूर्वी घाट है तो आप इतना समझ के रहे हैं लगाए तो इस तरी के कोशन आपको पूछ सकते हैं चलिए अब आज़ा थे प्रादिवी पठार के बारे में तो आपने यह देख लेकि हमारा यह भाग है प्रादिवी पठार इसके पहले मैंने आप लोगों को बताया थे जो भी हमारे कॉंटिनेंटल सकते हैं और जब यह जूडते हैं तो इनका पहले एक नाम था पैंजिया क्या रहा था इनका पैंजिया ठीक है पैंजिया बहुत साल लाखों सालों के बाद पैंजिया का विगटन हो जाता है और वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है कितने भाग में बढ़ जाता है दो भाग में डिवाइड हो जाता है ठीक है यह पूरा एसा पैंजिया था ठ व इसका नाम हो गया गॉंध्वाणा और इसका नाम ग水 नाम होगया अंगोरण, इसका नाम क्या हो गउंगार अर इसका नाम क्या हो sotto रखने लगा और उप्पर की तरफ रखने लगा। और करम Dus तरफ सरका दो ग्रेंड मेरे कहा तुम्हारा की तरफ और ये लगा अभी खता दौ बहुत संव घ्यां को स्पास्थ ऐसे चिंहें सबस्क्राइब दिखाई देगा ठीक मैं उसके बाद वहां से पूरा उत्तर की तरफ मूव एकर से तकरागा जब इसे प्लेट से तकरा तक किसका करिके कि देंगे हमारे पास ये पुरा भाग नहीं था जब है आफ्रीका से जुड़ा होगा सब्सक्राइब था नहीं थे यह किसका भाग था आफीका का ? यह भी हमारे पास नहीं था ? खाली हमारे पास इतना था तो यह जब अप Ifaska में था तभी प्रादशिपी पठार यह सारे चीजे फॉरण हो चुकी थी लगभग इसमें से कई सारे चीजे तभाचीन है यह कि नाव कि यह न हिए कै कि इरीक पेत का भाग। यह किसका भाग है , तो कि आंट वागी जब आके ओर रोगराय है , त जा था हुआप देखके है यहाँ से यहाँ से फोल्ड हो जाता है , जब ऐसा प्रेशर पड़ी का है , तब वो फोर्म होता है आई इसको थोड़ा डाइग्राम के जल्ली थोड़ा समस्कें तो ज़्यादा असाथ देखो मैंने इतो डाइग्राम बनाया है इसको आप वर्टिकली देखिए तो आप अगर देहां से देखोगे तो यह साउथ साइड है साउथ कुन सा है यह है तो साउथ साइड अच्छा असलिए पेशी हमाले में देखे थे मैं आप बताया था उस दिन नोट करने के लिए बोला था कि हिमालय के जो पहाडिया है वहांटेल से स्याजा से अधिक उचाई होती है ठीक है और हमारे उसके बाद लगों हिमाले की उचाई कम होती है फिर उसके इसके सिवाले की लंब बढ़ाँ पर से समतल होना चिये और फिर ऐसा होना चिये तो फिर ऐसा होना चिये तो उपर समतल है 300 मेटर को चाहिए तो इसको क्या बोलते हैं पठार ये होता है और ठीक है तो ये अब समझ देते हैं तो अब यह पार्ट है अब यह उपर से उठाओ और फिर यह उपर की तरफ आए है और फिर यह नीचे की तरफ गया नीचे की तरफ और फिर यह हमारा हो जाता है यह व्रियात हिमाले यह गाल हो गया यह वनावर अगया और फिर थे वालीक का हुआ यह जो मैदान है यह जो मैदान हो इस तरफ दासे तरफ दकते फिर हजाते है और इसके बाद यह प्लेडियी जो जाते है यहां पर यह संतल मैंदान है हमारा लगू इमाल है और हमारा यह पठार यह प्रपठार और यह हमारा सिवाली का पठार इन दोनों के बीच के जमीन है जहां पर घंगा रिवर और यमुना रिवर फ्लो करती है वो जमीन बहुत संतल है संतल क्यों है पहले उसमें बहुत गयर तक निफ्रा निचे कितरप क्या होइक इस तरह से निफ्रफ किताता है थस चुका था बड़ वह संतर नेही आया था चुक कि देखो तो यह हो गैसे वा यह और यह हो गया हमारा संतर मैंदा संसर्था फिर यह अब अब इसका कैसे संतल हमारा जमिल कैसे हुए आप देखे रहों कि यही पर इलाहबाद जौनपूर जौनपूर सब यही पर बसे हुए और आप उहां पर जानते हैं कि वहां पर संतल भूमी है संतल कैसे हुई जब आपको बता है कि यहां पर कुम सा सागर था टेशित सागर नीचे में यहां पर बना के दिखाया था यहां पर पुरा भार चुका था यह क्या थे जब रिवल करती है उनमें रॉक्स जो अवसादी चटाने वह बहुत ज्यादा हो चुका था और वही सेम प्रोसेस यहां पर भी ठीक है टेशित सागर जो भी अपने साथ यहां पर यहां से टकर आएं यह तो मौंटिन यूरिशन से टकर आएगा बशसका जो मालता तो मतर्या था वह यहां पर आकि सब बैढ़ जाते ठीक है उसके बाद उसने क्या किया इसको गयाप को भड़ दिया मतनलम भी बना दिया यहां पर सागर का पानी जो भी उसका और साधे चत्ता नहीं था। बहर जाती है इसके वज़े से यहां पнес ज्यादा नरम होती है तो आपको पाने ज़्दी मिल गाता है कि यहां पर सब्ञत का पानी प्लस भीर तो आपको प्र हुग्यक्य देनी शुए ठीक है यह तो टेथित सागर का मलबा है पूरा ठीक है जिस्तेंस में पाठीदिया भड़ दिया तब ही दाकि यह हमारा जो गंगा अपना लिवर का जो भी यह सब यहाँ बाद जो पूर्चों पसेवे उसक्या है संतर भाग में है तो यह आपको समझ में आगया यह पूरा ठीक है य ठीक है अठीक है अजिए सब म‎ अह थोड़ा आगी चलते हैं तो आपको मैंने बता है यह चोटा नामूर को पक्तार रहें यह फिक है यह यह नेलगरी कि पहाड़ी कि है आगर सब पूछा थे कि भारत का सबसे दित्शिन को सा ही तो यह पूंसा होगाbirds करी सोगीव एक तक आपको लगबग मेरे खाल से समझा दिया गया है अब मैं लिख्वाना स्टार्ट करता हूं अब एक पॉइंट हरे पहाड़ी पे चोटा-चोटा पॉइंट लेकर डिसकस करेंगा और हरे पार्थ में इसके चार या पाच पॉइंट हम लिखने का कोशिस करें इसमें की तो आपको आपको समझेगा इसलिए बोला आपना खरिद दीजिए ठीक है जिस तरह से मैं आपको पढ़ाता हूं अगर आप अपने सामने मैप रखोगे तो आपको आसानी होगे चीज़ों को समझेगा ठीक है तो गुजरात से लेकर कहां तक है दिल्ली तक इसकी स्थिति है ठीक है तो इसकी लंबाई कहां कौन से डाइशन में जा रही है तो यह उत्तर की तरफ दिल्ली तक आठ्टों किलोमेटर की लंबाई है गुजरात से लेकर दिल्ली तक और इसकी अधिकतर लंबाई जो है वो राजस्थान में कहां पर है राजस्थान में इस पानी को बोलते हैं जार्ग क्या बोलते हैं राजस्थान में इस पानी को क्या बोलते हैं जार्ग ठीक आपको यह यह समझ गया राएगा मैं इसको रपक्वण देता हुपकelnी मुं अलग को नद्ली में मढ़ता है चाहँ जार जाता है और शुतर यूतर नंद्शक चाहर रज्सक्तार जाता है आप शुनालवी कीसमें मरें प्रम च्क्रिकुण Casey कि र Ochar G तो यह हो गई आपने इसके लिए है और लिख सकते हैं अलावली पहाड़ी हमारी सबसे ओल्डेस मॉट्डेन है सबसे पूरा नहीं पहाड़ी है क्योंकि जब हमारा यह प्लेट अफ्रीका में था तभी यह फॉर्म हो चुबा ठीक है मैं इसको बताना चाहता हूँ बट एक अलग में लेक्षर्स बनाओंगा ठीक है एक अलग सीरीज होगी जो सिर्फ यूपीएस के स्टुडेंट के लिए होगी उसको मैं और आप्सिनल करके वहां पर पढ़ाने वालूँ ठीक है करके मैं यह सारी चीजा वापस से एक टॉप करके डीप में समझाओंगा ठीक है वाट अभी इंटर्स इंग्साम्पल है आप इतनी सारी त्यार यह कर लेगे तो इत्रा दो है कि एक प्रस्ण छूटेंगे या इससे बाहर नहीं आले वाले हैं ठीक है और अगर आप ध्यान दोंगे ठीक कि यहां पर एक मांटें चूटी बलाएगsti इए ठीक है यह चूटी है कि अब यह चूटी है ठीक है मांट बेंड क्यक्तिक मांट राजस्छान के मांट शूट में euro मॉं आगर मॉंत आपो में है ठीक है इसका लाम गया ढूर्ण कनो क्या है क्या है क्या है घृत उंक डिखी अब लोग ठीक है पॉल्ट हूं vessie करना है और चाहले राज सां के मांट का घृत है ठीक चले अगला एडिक अगलों मालों का पण यहां पे एक रिवर फ्लो कर रहे हैं आप देख रहे हैं है गुरु शिखर से रिवर निकल बूरुज़ा रिवर करके यह बाद स्रिवर इस चम्बर में जाके मेल जाती है जिसको साइग न दिया होता है चंबल की साइग न दिया अगर पूछा जा तो क्या है बानास ठीक है तो यह रिवर कहा जाकी पर जाते हैं चंबल में यह रिवर चंबल है और यह सिंध है ठीक है चंबल सिंध बेदवा कें यह चार यह मुना की साइग न दिया है और यह मुना तो आपको यह परवत परच लेगा सबसे उची चोटी है यह कहां पर इस्तित है राजस्थान के माउंट काबो में इसका नाम क्या है गुरू सिखर से एक रिवल निकती है वानस जो की चंबर लिवर की साहिक में दिया है अगला हैडिंड आगे हम अगले हैडिंड की तरफ च का छीड में और बिद्य परवत के उत्तर डारेक्शन लिच में का से इसकी है समझ गया आगया इस तरह तरह भाई है मालवा का पठास जो है यह लानलोप की चेल्द रोप में फ्लो करती है मतलब अगर वो फ्लो कर रही है तो बहुत धीमी करती से अपने जो पेसाल चट्टाने होती है जो अगर लावा जो निकलता है जब जोरा मुखी फूटता है जो लावा इतना सांथ में निकले और कहीं एरिया में जाके अगर बस जाए या सूख जाए ठीके जम जाए तो उसक में बसाल चट्टाने कहें ठीक तो यह जो मालवा का पठार है पूरा जोरा मुखी के अधार से बना हुआ है काली मिट्टी होती है ठीके मालवा का पठार में पुरी यह पाली तीह अदिन है में पढ़ाओंगा यह सब सारी चीजह जब मिटी मैं पढ़ाओंगा ठीक है अब यह किसे बनी होती है ज्वाला मुखी के Üद्गार से ठीक है आगे साथे ठीक पैसे जिसको हम क्या बते हैं धेसार्ट जताय ने पहुते हैं हieu कि मालो का पत्पाल यहां पर देख रहे हैं चंबल रिवर चंबल और सिन्द्र वजी नहीं तोफे आपधे मिलते हैं यह नहीं और इंसी और सब्सक्राइब सब्सक्डर से करिए कि एस इस तो पूरी तरह साम बात करने बढ़ें तो आप अब यहां पे ध्यान दिजिए कि यह जब चंबल है और सिंद्री वर एक इसकी साइट की तो यह जो मालवा को पठार है पुरा कट फड़ चुका है पूरी तरह से ऐसे हो चुका है क्योंकि इसमें क्या होता है कि रिबर्स क बन जारे है और बहुत घाला तीटर भीदर हो चुका है और फूरा चुका है यहां पे दोई रिबर्स दिखा वह जब अब हो अब यहां सरी चुटी रिवर्स फ्लो कर दिये हैं जो कि पुरे मालवा पठार को क्या कर चुकी है तलशयाते कर चट चुकी है मतलब इसको अगर पूछता है कि ऐसा कुन सा रिवर है जो मालों पठार को अनालीका अपवर्दन में डिवाइड कर देता है अगर पूछता है कि बताईए अनालीका अपवर्दन जो मालों पठार में यह कौन सी रिवर करती है तो आपने मालों देख लिया तो आपको अभी कौन कौन सी चीजे ख्लियर हो चुकी है आप आपने पहले इस पूरे मैप को देखा ठीक है और फिर अरावली परवद को अच्छे से देखा मालों का पठार को अच्छे से देखा ठीक है आपको इनके नाम पता चले अगर नेक्स लेक्षर में क्या करोगा प पूर्वी घाटत न पोशेब्स अच्छर चुपी है इसका रीजन क्या है आप जहां से देखें तो आप प्वेयान के यहां से फ्लो कर रही है तो आप को इहां से सीद्वाफ को अधिन को मिलता है और समसे सार मिधारता है यहां पर कुछ सागर है बंगाल की खड़ यहां पर अरब सागर यहां पर हिंद फागर तो सब किसर कहां पिछाते हैं हुआ है कि आई कि भंगाल की खाड़ी में ठीक है कि यह फेख़को से यह यह पर यहां से ब्रहुच्पन पूत्रर विव निकलती है सब किस्व कहां तहती है यह महानदी अचाल भी कहां जा तहीं है है वेता है भंगाल की खाड़ी में गोदाव्य लिकाल से पूछे जाматर थे क्रिस्टना अंद जहीं करें और निल में तो ने करें है दनागेफा ओरपसी तब fuck ठीक घै तो अब आज की लेक्चर में बस इतना है !! जाला लेक्चर लंबा कर गीं मतलब नहीं निकलेगा और आपको भी अचहा है तो आज k लेक्चर में हम 今日は सिल्किन चीदा के बात करेंगे आपको बता देते हम ठीक है ठीक है तो और नोट्स आप बरोबर बनाते चले जाएगे नोट्स में कोई कमी मत कीजिए नोट्स मुझे आपकी अगर नोट्स अच्छे रहेंगे तो आप वापस उसको रिवाइस कर सकते हो अगर बर्स है तो अगर एक दूदीन में भी बैठेंगे तो उसको अच्छे से आप कवर कर सकते हैं क्योंकि मैं जितनी चीज़े बोलता हूं अगर आप लिखते चले जाएंगे तो और मैंने आपको एक बोला था कि मैप बना लेजिए उस मैप को जरूरी है बनाना क्योंकि आप मैप बनाओ को इसको डेली देखोगे तो आपको वह चीज़े याद होती चले जाएंगे ठीक है और एक चीज़ रह गई अगर आपको इसमें कुछ डाउट होता है या फिर मुझे आपको कुछ कमी दिखती है ठीक है कि मुझे कुछ अपना सुधार करना चाहिए तो आप मुझे प्लीज कमेंट करके बता दीजिए ठीक है क्योंकि वह कमिट अगर मैं देखूंगा तभी मैं सुधार कर पाऊंगा नहीं तो मैं इसी वेजिए